तो hello everyone, welcome to my channel cadets Gyan. तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को यहाँ पर जो इंडियन नेवी का फर्स्ट शिफ्ट का रिव्यू बताने वाले हैं, तो किस प्रकार का लेवल रहा और यहाँ पर किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को बता दें, जो एग्ज़ाम का लेवल था वो कहेंगे बिल्कुल ठीक था, ना ही ज़्यादा इजी था और ना ही ज़्यादा टफ था। मॉडरेट लेवल का आपका यहाँ पर एग्ज़ाम था। लेकिन जो एक जिन्होंने यहाँ पर तैयारी नहीं की है तो उनके लिए तो बोल सकते हैं टफ ही था, इजी भी नहीं था। लेकिन इसकी जो मैथ थी वहाँ पर हमको एयरफोर्स की यदि कंपैरिजन करें जो हमारी शिफ्ट में थी, थोड़ा आपके में इजी भी हो सकती है, तो हमको इसमें आसान लगी और, और सब ठीक था। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो जीके सेक्शन थी उसमें क्वेश्चन सभी से पूछ रहे थे। यदि किसी ने बिल्कुल डीपली तैयारी नहीं की है तो यहाँ पर उसने जीके में एक अच्छा अटैम्प्ट नहीं कर पाया होगा। और यहाँ पर तो पाँच से छः क्वेश्चन रीजनिंग के भी थे उसमें। तो जो एसएससी लेवल या और किसी की तैयारी कर रहा है तो उसका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा हुआ होगा यहाँ पर जीके में। तो देखिए जीके में थोड़ा यहाँ पर एक जॉर्डन की करेंसी से भी क्वेश्चन था, सेतु समुद्रम से करके था, बिहार का शोक था और एक फुल फॉर्म भी आपका आया था यहाँ पर। और बोल सकते हैं तो एक यहाँ पर क्वेश्चन संगीत से रिलेटेड भी दे, वेद से कुछ सामवेद में जो होता है ना, वेद संगीत से रिलेटेड इस प्रकार का था। और क्रिकेट से भी क्वेश्चन था और करंट के भी दो क्वेश्चन थे बोल सकते हैं। और यहाँ पर देख लेते हैं मैथ में, तो मैथ आपको बता दिया, तो मैथ सभी थे, जो बिल्कुल टॉपिक से कोई आउट क्वेश्चन नहीं था। इंटीग्रेशन हुआ यहाँ पर, डिटरमिनेंट से भी दो क्वेश्चन थे, यानी कि एक मैट्रिक्स से था, एक डिटरमिनेंट से था, और, और सभी यही क्वेश्चन थे। और बोले यहाँ पर क्या कहते हैं, यहाँ पर अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में यहाँ पर एक पैसेज अब की बार नहीं था, तो यहाँ पर एक बोल सकते हैं ये अच्छी बात है, यहाँ पर इंग्लिश में पैसेज नहीं पूछा गया था और सभी यहाँ पर थे। वोकेबलरी का भी एक अच्छा खासा वेटेड था, दो सिनोनिम थे, दो यहाँ पर देखिए सिनोनिम थे, एंटोनिम थे और वन वर्ड भी थे, एक ईडियम भी था। तो यहाँ पर सभी बोल सकते हैं सभी जो प्रकार पूछा जाता है, कॉमन एरर भी थी यहाँ पर, स्पेलिंग जो वो पूछी जाती है तो वो भी था। और, और यहाँ पर अब यहाँ पर इंग्लिश की बात हो गई, मैथ भी हो गया। और यहाँ पर साइंस में भी देखिए दो केमिस्ट्री से क्वेश्चन थे और यहाँ पर एक बायो में माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड कुछ पूछा गया था, बायो से भी था साइंस में। तो और एक ठीक था यहाँ पर, यानी कि जो इसकी तैयारी कर रहा था, यानी कि जो बेसिकली यहाँ पर कुछ टॉपिक यहाँ पर स्किप करके करके पढ़ता था, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, तो उसका यहाँ पर बोल सकते हैं एग्ज़ाम यहाँ पर अच्छा नहीं हुआ होगा, क्योंकि इतना अच्छा यहाँ पर इतना नहीं था, एकदम सेपरेट सभी सभी से जगह से पूछा था यहाँ पर। ये नहीं था कि एक टॉपिक ये आपने पढ़ लिया तो आपका यहाँ पर हो जाएगा, तो इस प्रकार नहीं था। यदि आपने बिल्कुल तैयारी की है तो आपका यहाँ पर अच्छा एग्ज़ाम हुआ होगा। और यहाँ पर एक गलती क्या करते हैं, यहाँ पर जो यूट्यूब वाले चैनल होते हैं और कुछ जो ये बता देते हैं कि इतना सेव अटैम्प्ट है, जैसे सपोज कर लेते हैं यदि पच्चीस का एक सेक्शन है तो उसमें कहते हैं अठारह हुआ, यहाँ पर उन्नीस, यहाँ पर ये एक सेव अटैम्प्ट है। तो कोई क्वेश्चन किसी को जैसे कि दस क्वेश्चन है यदि बिल्कुल करेक्ट किए उसने आ रहे हैं, अब वो यहाँ पर जब वहाँ पर देखते हैं स्क्रीन पर कि जैसे कि उसको एक दिमाग में रहता नहीं कि अठारह या बीस हमको करने हैं, तो फिर वहाँ पर आठ से नौ क्वेश्चन उसमें तुक्का भी वो लगा देता है। तो सबसे बड़ी गलती यही करता है, उसको तुक्का नहीं लगाना, अपनी एक्यूरेसी पर वर्क करना है। जितने क्वेश्चन आ रहे हैं उसको करेक्ट उतने ही करने हैं। यहाँ पर तुक्का एक या दो से ज़्यादा बिल्कुल भी ना लगाएं, क्योंकि आपने जब दस दस क्वेश्चन करे हैं उसमें से भी चांसेस हैं कि आपका एक या दो क्वेश्चन गलत हो जाए जो आपको लग रहा है सही है। तो इस प्रकार है, यहाँ पर आपको तुक्का से बिल्कुल भी दूर रहना है। यदि आप तुक्का लगाएंगे तो आप निगेटिव में चले जाएंगे। तो हम कहेंगे जितना भी आपको आ रहा है, जितना एक्यूरेट करें उतना एक्यूरेट करें, अपनी एक्यूरेसी पर वर्क करें। और जिसने मॉक टेस्ट नहीं लगाए तो उसको यहाँ पर थोड़ा टाइम मैनेजमेंट में भी प्रॉब्लम हुई होगी। जो बिगनर स्टूडेंट हैं और जो ऑलरेडी यहाँ पर पहले एग्ज़ाम दे चुके हैं तो उनको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली होगी। और यहाँ पर कोई जैसे एंट्री बता दें, एंट्री में क्या चेक हो रहा है, तो आपका एक एडमिट कार्ड है और यहाँ पर एक आपका आईडी प्रूफ मैंडेटरी है। और यदि आपका कोई फॉर्म भरते समय एडमिट कार्ड या में या मिसमैच है, यानी कि जो आपका डॉक्यूमेंट में है, जैसे डेट ऑफ बर्थ हुआ या नेम में मिस्टेक है, तो आप मार्कशीट या फिर टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको ले जाना मैंडेटरी हो जाएगा फिर इस कंडीशन में। तो यदि वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। जय हिंद।